Hello friends, welcome to EduTERIA. मैं प्रेम कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में जो है महत्वपूर्ण सामान्य अध्ययन प्रश्न श्रृंखला का तेईसवां वीडियो। इससे पहले 22 वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप हमारे Telegram channel EDUTERIA test series से जुड़ जाइए, जहां पर आपको इसके पीडीएफ भी अवेलेबल हो जाएंगे। इसके अलावा सैटरडे को होने वाले 10 बजे से जो टेस्ट आयोजित होता है उसमें भी आपको पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। इसके लिंक से रिलेटेड वीडियो भी आपको लास्ट में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले प्रश्न की ओर। सबसे पहला प्रश्न है, रॉलेट एक्ट पारित होने के समय भारत में वायसराय निम्नलिखित में से कौन थे? तो आपको पता है कि 1990 में जो है रॉलेट एक्ट आया था और इसे काला कानून कहा जाता था। तो उस समय वायसराय कौन थे? ऑप्शन है Lord Minto, Lord Chelmsford, Lord Hardinge, Lord Reading. तो इसका जो सही उत्तर है वो है लॉर्ड चेम्सफोर्ड। लॉर्ड चेम्सफोर्ड का जो शासनकाल था वो 1916 से लेकर के 21 था। इस दौरान वह वायसराय के रूप में भारत में काम किया और इसी के समय में जो है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को दबाने और उसके जो नेता थे उनको गिरफ्तार करने के उद्देश्य से 1919 में स्पेशली जो है रॉलेट एक्ट को पारित किया गया था। तो इस प्रकार से रॉलेट एक्ट जो बन करके आया था उस समय कौन थे वायसराय? लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे। इसके अलावा ये भी जान लें कि भारत में जो है अदालतों के आदेश के बिना ही मुकदमा चलाए बिना ही जेल में बंद करने का आदेश जो है इसमें किया गया था, जिसके कारण इसे काला कानून कह करके भारतीयों ने इसे संबोधित किया था। आते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है हमारा, अरुंडेल समिति का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? ऑप्शन है शिक्षा, अकाल, राजनीतिक सुधार, कृषि। तो अरुंडेल समिति का संबंध जो है वो था राजनीतिक सुधार से। तो लॉर्ड मिंटो द्वारा अरुंडेल समिति का गठन जो है वर्ष 1906 ईस्वी में राजनीतिक सुधार के उद्देश्य से किया गया था और राजनीतिक सुधार के उद्देश्य से ही अरुंडेल समिति का गठन हुआ था। तीसरा प्रश्न है, वर्ष 1946 में रॉयल इंडियन नेवी के नाविकों द्वारा विद्रोह किया गया था, ये कहाँ पे किया गया था? तो आपको पता होगा कि 1946 का जो रॉयल नेवी का जो एक विद्रोह था वो काफ़ी चर्चित है। यह विद्रोह कहाँ हुआ था? ऑप्शन है कलकत्ता, मुंबई, मद्रास और विशाखापट्टनम। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो है बम्बई में। उस समय मुंबई को बम्बई कहा जाता था और बम्बई में ही एच एम आई एस तलवार, ये जो जहाज़ था जिस पर ये विद्रोह हुआ था उस जहाज़ का नाम था तलवार। और इसी तलवार के जहाजियों और रॉयल इंडियन नेवी के जो सैनिक थे उन्होंने भूख हड़ताल किया और बाद में विद्रोह कर दिया। तो ये विद्रोह क्यों हुआ था? तो वास्तव में इस पर जो सैनिक थे, भारतीय सैनिक थे, उनके साथ जो है अंग्रेजी सैनिकों द्वारा जो है वो अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता था। इससे रुष्ट होकर के उन्होंने जो है इस प्रकार का विद्रोह किया था।
चौथा प्रश्न है, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य की आ, किस राज्य में स्थित है? तो हाल ही में इसका स्थापना किया गया था विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य, और यह किया गया है, ऑप्शन है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार। इसका सही उत्तर जो है वो है बिहार में। बिहार में कहाँ किया गया है? तो विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार के भागलपुर जिले में जो है स्थापित किया गया है, जहां गंगा की डॉल्फिन को सुरक्षित रखने के लिए जो है प्रयास किया जाएगा। गंगा को भारत में जो है, जो गंगा की डॉल्फिन है उसको भारत में राष्ट्रीय जलीय जीव भी घोषित किया गया है। पांचवा प्रश्न है, नायकदा विद्रोह जो है वो कहाँ हुआ था? तो नायक और नायकदा ये दो प्रकार के जनजातीय विद्रोह की श्रेणी में शामिल होते हैं। तो ये दोनों विद्रोह जो है ये किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन है गुजरात, असम, बंगाल, आंध्र प्रदेश। इसका सही उत्तर जो है वो है गुजरात। गुजरात राज्य में जो है नायक और नायकदा विद्रोह जो हुआ था, उसमें से नायकदा विद्रोह जो है अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में गुजरात में हुआ था। यह एक प्रमुख जनजातीय आंदोलन था। छठा प्रश्न है, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा का युद्ध हुआ, इसमें विजयनगर साम्राज्य का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो आपको पता है कि तालीकोटा का युद्ध जो है वो पंद्रह सौ पैंसठ में हुआ था और काफ़ी प्रसिद्ध है क्योंकि इसमें विजयनगर और बहमनी ये दो क्षेत्र थे और इन दोनों क्षेत्रों के बीच जो है मुख्य रूप से संघर्ष हुआ और यहीं से विजयनगर का पतन हो जाता है। तो इस युद्ध का नेतृत्व विजयनगर के किस शासक द्वारा किया गया था? ऑप्शन है राम राय द्वारा, देव राय द्वितीय द्वारा, कृष्णदेव राय द्वारा और तिरुमल द्वारा। तो इस समय जो विजयनगर के राजा थे, थे वो सदाशिव थे, लेकिन उनके मंत्री थे राम राय, क्योंकि जो शासक था वो कठपुतली था और जो भी सैन्य शक्तियां थी वो राम राय में ही नहीं थी, तो राम राय ने ही इस युद्ध का नेतृत्व जो है वो किया था। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो ऑप्शन राम राय है। तो ये याद रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसमें विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था और जो बीजापुर का क्षेत्र था बाद में अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर आदि नाम से जो है बहमनी क्षेत्र बट गया था। सातवां प्रश्न है, पूरब वह विश्वविद्यालय है जो किसी को प्रमाण पत्र नहीं देता है, यह कथन किस वायसराय से जुड़ा हुआ है? तो ये जो संबंध है ये किससे जुड़ा हुआ है? ऑप्शन है लॉर्ड लीटन से, लॉर्ड कर्जन से, लॉर्ड डफरिन से, लॉर्ड रिपन से। इसका सही उत्तर जो है वो है लॉर्ड कर्जन। लॉर्ड कर्जन की पहचान जो है भारत के सबसे युवा वायसराय की जाती है। शैक्षणिक सुधारों के अंतर्गत कर्जन ने जो है 1902 में सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया। बाद में पुलिस सुधार के लिए कर्जन ने 1902 में सर एंड्रू फ्रेजर की अध्यक्षता में पुलिस आयोग का गठन किया था और लॉर्ड कर्जन ने ही कहा था कि पूरब वह विश्वविद्यालय है जो किसी को प्रमाण पत्र नहीं देता। तो कर्जन से कई प्रश्न हैं जो बनते हैं बंगाल विभाजन से लेकर के महत्वपूर्ण प्रश्न।
आठवां प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान स्थापित समानांतर सरकारों में सबसे ज़्यादा समय तक रहने वाली सरकार कौन थी? तो आपको पता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो है मुख्य रूप से भारत के अलग-अलग भागों में जो है आ, कई जो है आ, कह सकते हैं कि समानांतर सरकारें जो है वो गठित हुई थी। और ये समानांतर सरकारें क्या थी? तो एक तरफ ब्रिटेन की सेना थी और दूसरी तरफ जो है भारतीयों के द्वारा जो है शासन चलाया जा रहा था और छोटे से ही हिस्से में लेकिन एक प्रकार की सरकार जैसी व्यवस्था करके अपना शासन चलाने का प्रयास किया जा रहा था। इसी सरकार व्यवस्था को जो है समानांतर सरकार व्यवस्था कहा गया और ये सतारा, बलिया, तामलुक, भागलपुर आदि क्षेत्रों में चलाया गया था। इसमें से सबसे ज़्यादा कहाँ चलाया गया? तो इसका सही उत्तर जो है वो सतारा है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान स्थापित समानांतर सरकारों में सतारा महाराष्ट्र को सरकार की सबसे ज़्यादा समय तक जो है यहाँ पर रही थी। नौवां प्रश्न है, गदर पार्टी के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थे? तो आपको पता है कि गदर पार्टी एक क्रांतिकारी पार्टी थी। ऑप्शन इसके लाला हरदयाल, सोहन सिंह भकना, V D Savarkar, Ajit Singh. तो यहाँ पर ये थोड़ा सा क्वेश्चन को ट्विस्ट किया गया है, इसका जो सही उत्तर होगा वो सोहन सिंह भकना होगा, क्योंकि गदर पार्टी का यहाँ अध्यक्ष पूछा गया है। तो 1 नवंबर 1913 को अमेरिका में सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना हुई। इसके संस्थापक लाला हरदयाल थे। तो ये भी कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि इसकी स्थापना किसने की, तो लाला हरदयाल के द्वारा। लेकिन इस पार्टी के जो अध्यक्ष थे वो सोहन सिंह भकना थे। दसवां प्रश्न है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में धन के निष्कासन सिद्धांत को स्वीकृत किया गया? पहला है कलकत्ता अधिवेशन 1906 में, कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में, बांकीपुर अधिवेशन 1912 में, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ ईस्वी में। तो इसका जो सही उत्तर है वो है कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में पहली बार जो है धन के निष्कासन सिद्धांत को स्वीकृत किया गया था। तो कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन कांग्रेस के धन निष्कासन सिद्धांत की स्वीकृति से जुड़ा हुआ था और धन निष्कासन का सिद्धांत जो है पहली बार दादा भाई नौरोजी ने दिया था। ग्यारहवां प्रश्न है, 20 वर्ष तक रियासतों तथा दुखों को दूर करने के असफल संघर्ष करने के बाद इन्हें रोटी के बदले पत्थर ही प्राप्त हुए। उदारवादियों के संबंध में यह वक्तव्य जो है वो किसने दिया था? तो भारत में दो प्रकार के दल बन गए थे, एक उदारवादी थे और एक क्रांतिकारी दल थे। तो क्रांतिकारी दल जो थे मुख्य रूप से जो है ये हिंसा में विश्वास करते थे, अंग्रेजों को भगाने में विश्वास करते थे, जबकि उदारवादी भूख हड़ताल और अन्य माध्यमों से अंग्रेजों के सामने अपने बात रखने में विश्वास करते थे। तो उदारवादियों के संबंध में ये कहा गया है कि बहुत उन्होंने जो है कोशिश की, संघर्ष की, लेकिन इस बदले में उन्हें रोटी के बदले पत्थर मिले हैं।
यह कथन जो है किससे संबंधित है? ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लाला लाजपत राय। तो वास्तव में इसका सही उत्तर जो है वो है लाला लाजपत राय। ये कथन जो है लाला लाजपत राय से संबंधित है। लाला लाजपत राय के बारे में जानते होंगे आप कि उन्होंने साइमन कमीशन का विरोध किया था और साइमन वापस जाओ जैसे नारे जो है उनसे संबंधित है। इसके अलावा उन्होंने एक और नारा दिया था, मेरे सिर पर पड़ी लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन के ताबूत में कील साबित होगा। ये नारा भी लाला लाजपत राय से जुड़ा हुआ है और ये दोनों ही प्रश्नों में पूछे जाते हैं। बारहवां प्रश्न है, राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना कांग्रेस के किस अधिवेशन के समय की गई थी? ऑप्शन है कराची अधिवेशन 1931, फैजपुर अधिवेशन 1937, हरिपुरा अधिवेशन 1938, त्रिपुरी अधिवेशन उन्नीस सौ उनचालीस। तो राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना कांग्रेस के जो अधिवेशन में की गई थी वो की गई थी हरिपुरा अधिवेशन 1938 में। अब यहाँ से दो प्रश्न पूछे जाते हैं। एक पूछा जाता है इसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो अध्यक्षता के बारे में याद रखेंगे कि सुभाष चंद्र बोस जो है वो इसके अध्यक्ष थे, इस अधिवेशन के हरिपुरा के अध्यक्ष थे। लेकिन इसी के दौरान जो राष्ट्रीय योजना समिति का गठन किया गया था उसके अध्यक्ष जो है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो दोनों ही प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं, इसे जरूर याद रखेंगे। तेरहवां प्रश्न है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता पद से किसने त्यागपत्र दिया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो महाधिवक्ता पद से त्यागपत्र है, ऑप्शन है दीप नारायण सिंह, मथुरा सिंह, कृष्णा वल्लभ सहाय, बालदेव सहाय। इसका सही उत्तर जो है ये है ऑप्शन डी बलदेव सहाय। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में बलदेव सहाय द्वारा जो है सरकारी नीति का विरोध करते हुए महाधिवक्ता के पद से जो है त्यागपत्र दे दिया गया था और भारत के सबसे महत्वपूर्ण स्वतंत्रता आंदोलन में गिना जाता है भारत छोड़ो आंदोलन को। चौदहवां प्रश्न है, ब्रिटिश शासन की नीतियों का निम्न में से कौन सा प्रभाव भारतीय अर्थव्यवस्था पर नहीं पड़ा था? तो वी औद्योगिकरण, कृषि का वाणिज्यीकरण, कृषि क्षेत्र का विकास, अकाल एवं गरीबी। तो जो अंग्रेजी शासन था, इस अंग्रेजी शासन से भारत पर क्या प्रभाव नहीं पड़ा था? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन सी है, क्योंकि वी औद्योगिकरण यानी उद्योगों का नाश हो गया, कृषि का वाणिज्यीकरण यानी बाजारी फसलों को जो है बढ़ावा दिया गया, अकाल और गरीबी प्रमुखता से देखने को मिला, कृषि का विकास जो है वो बहुत ही सीमित हुआ था। अंग्रेजों के आने से कृषि का विकास नहीं बल्कि कृषि क्षेत्र का विनाश शुरू हो गया था। पंद्रहवां प्रश्न है, किस आंदोलन के दौरान गांधी जी ने कैसरे हिंद की उपाधि दौरान लौटा दी थी? ऑप्शन है भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह। तो आपको पता है कि गांधी जी ने जो कैसरे हिंद की उपाधि थी ये लौटाई थी 1919 के जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद।
और जालियांवाला बाग हत्याकांड के जस्ट बाद जो आंदोलन शुरू हुआ था वो था असहयोग आंदोलन। इस प्रकार से जो है इस प्रश्न का सही उत्तर जो है वो ऑप्शन सी है, असहयोग आंदोलन के दौरान गांधी जी ने जो है वो कैसर ए हिंद की उपाधि लौटा दी थी। इसके अलावा रविन्द्रनाथ ठाकुर ने जो है वो नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी। आते हैं सोलहवें प्रश्न की ओर। लोकसभा चुनाव के दौरान चुनाव प्रचार समाप्त हो जाता है। तो लोकसभा हो या विधानसभा, चुनाव प्रचार कब समाप्त होता है, इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। ऑप्शन है मतदान प्रारंभ होने के 24 घंटे पहले, मतदान प्रारंभ होने से 48 घंटे पहले, मतदान समाप्त होने से 48 घंटे पहले, मतदान समाप्त होने से 24 घंटे पहले। इसका जो सही उत्तर है वो है मतदान समाप्त होने से 48 घंटे पहले जो है ये समाप्त हो जाता है। आइए समझते हैं इसको। जैसे सात तारीख को सुबह दस बजे से लेकर, सुबह सात बजे से लेकर के यदि चुनाव जो है वो पाँच बजे शाम तक होना है तो ये छः तारीख को गैप करते हुए यानी पाँच तारीख को शाम पाँच बजे जो है वो चुनाव प्रचार समाप्त हो जाता है। तो इस प्रकार से ये चुनाव समाप्ति के 48 घंटे पहले जो है ये मतदान की जो चुनाव प्रचार की प्रक्रिया है वो समाप्त कर दी जाती है। आते हैं अगले प्रश्न में। भारत में तीन स्तरीय पंचायती प्रणाली कितनी जनसंख्या के ऊपर वाले राज्यों में निर्धारित की गई है? तो आपको पता है कि त्रिस्तरीय प्रणाली है भारत में, जिला परिषद पंचायती राज के तहत जो है वो पंचायत प्रखंड स्तरीय और इसके अलावा जो है वो ग्राम पंचायत। तो तीन स्तर पर पंचायती व्यवस्था है। ऑप्शन है दस लाख के ऊपर वाले राज्य, पाँच लाख के ऊपर, पंद्रह लाख के ऊपर, बीस लाख के ऊपर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, बीस लाख से अधिक जनसंख्या वाले राज्यों में त्रिस्तरीय सिस्टम लाया गया है, जिसमें सबसे ऊपर जिला परिषद, फिर पंचायत समिति और सबसे नीचे ग्राम पंचायत होते हैं। अगला प्रश्न है अठारहवां, निम्नलिखित में से किस समिति ने सर्वप्रथम पंचायतों में महिला आरक्षण की सिफारिश की थी? ऑप्शन है बलवंत राय मेहता समिति, जीवी के राव समिति, पी के थुंगन समिति, गाडगिल समिति। तो निम्नलिखित में से किस समिति ने सर्वप्रथम पंचायतों में महिला आरक्षण की सिफारिश की थी? तो इसका जो सही उत्तर है पी के थुंगन समिति है। 1988 में गठित पी के थुंगन समिति ने सर्वप्रथम पंचायतों में महिला आरक्षण का सुझाव जो है वो दिया था और बाद में आपको पता है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत जो है एक तिहाई महिला आरक्षण का प्रावधान जो है वो कर दिया गया था। उन्नीसवां प्रश्न है, संविधान के भाग नौ में क्या है, यानी नौ किससे संबंधित है? ऑप्शन है पंचायतों से, नगर पालिका से, सहकारी समितियों से, अनुसूचित जाति और जनजाति क्षेत्रों से। तो इसका जो सही उत्तर है वो है पंचायतों से। यदि बात करेंगे भारतीय संविधान के भागों में तो संविधान का भाग नौ जो है ये पंचायतों से संबंधित है, नौ का क नगर पालिका से संबंधित है और जबकि नौ का ख सहकारी समितियों से सम्मिलित है। तो ये तीनों ही तीनों याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न आते रहते हैं।
बीसवां प्रश्न है हमारा, राज्यसभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? अनुच्छेद 80 में राज्यसभा की संरचना का उपवर्णन किया गया है। वर्तमान में राज्यसभा सदस्यों की संख्या 245 है। राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु सीमा 30 वर्ष है और राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। इसके दो तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं। तो इसमें से कौन गलत है इस कथन को चुनना है। तो इस चारों कथन में ऑप्शन डी जो है वो गलत है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है दो तिहाई सदस्य प्रति दो वर्षों पर सेवानिवृत्त होते हैं, जबकि इसका सही उत्तर होगा एक तिहाई सदस्य जो है वो प्रति दो वर्षों पर सेवानिवृत्त होते हैं। इसके अलावा अन्य तीनों ही कथन सही हैं। इक्कीसवें प्रश्न की ओर आते हैं। इक्कीसवां प्रश्न है, दल बदल उपबंध के आधार पर लोकसभा के किसी सदस्य की निर्भरता का अंतिम विनिश्चयन निम्नलिखित में से कौन करता है? यानी यदि दल बदल के आधार पर किसी भी नेता को अदर वहाँ से हटाना है, यानी संसद से उसको हटाना है, तो अंतिम निर्णय जो है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो अंतिम निर्णय जो है वो किया जाता है मुख्य रूप से ऑप्शन है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष एवं प्रोटेम स्पीकर। इसका सही उत्तर है लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा स्पीकर के माध्यम से ही दसवीं सूची के जो दल बदल के अंतर पर जो अंतिम निर्णय है वो लिया जाता है। बाईसवां प्रश्न है, बिरानवे संविधान संशोधन 2003 द्वारा आठवीं अनुसूची में किन भाषाओं को जोड़ा गया? तो सबसे पहले आप तो ये जान लीजिए कि आठवीं अनुसूची के अंतर्गत जो है 22 भाषाओं का वर्णन किया गया है। तो इन भाषाओं में निरंतर वृद्धि होती रही। प्रारंभ में 14 भाषाएँ थी और इस बिरानवे संविधान संशोधन के द्वारा जो है वो चार भाषाओं को जोड़ा गया था। तो ये भाषाएँ कौन-कौन सी थी? ऑप्शन है कोंकणी एवं मणिपुरी, मैथिली एवं संथाली, बोडो एवं डोगरी, बी एवं सी। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो है ऑप्शन डी, बी एवं सी, क्योंकि 2003 में जो बिरानवा संविधान संशोधन हुआ था इसमें बोडो, मैथिली, संथाली और डोंगरी चारों भाषाओं को जोड़ा गया था। इससे पूर्व उन्नीस सौ बिरानवे में कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को तथा 1967 में सिंधी भाषा को जोड़ा गया था। आते हैं तेईसवें प्रश्न की ओर। सूची एक एवं सूची दो का सही मिलान करें। एक तरफ जो है खनिज पदार्थ दिए गए हैं और दूसरी तरफ उसके प्रमुख प्राप्ति स्थल दिए गए हैं। तो लौह अयस्क, कोयला, जस्ता, तांबा और इस तरफ है खेतड़ी, नोवामुंडी, धनबाद और जावर। तो कौन है किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध स्थल, आइए देखते हैं। तो लौह अयस्क जो है ये मुख्य रूप से नोवामुंडी से प्राप्त होता है। कोयला जो है इसके लिए धनबाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रचलित है। जस्ता के लिए जवार खान फेमस है, जबकि तांबा के लिए राजस्थान का खेतड़ी जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है। तो ये मिलान आप याद रखेंगे, ये अयस्कों से जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा जाता है।
चौबीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी ट्रांस हिमालय क्षेत्र में स्थित है? तो आपको पता है कि हिमालय की जो श्रृंखलाएँ हैं उसमें ट्रांस हिमालय, फिर बृहद हिमालय, फिर मध्य हिमालय और फिर जो है शिवालिक की श्रेणी आती है। तो इसमें जो सबसे उत्तरी भाग में है वो ट्रांस हिमालय कहलाता है। और इसमें कौन सा हिमालय क्षेत्र शामिल है? ऑप्शन है नामचा बरवा, कंचनजंघा, जास्कर, धौलाधर। इसका जो सही उत्तर है वो है जास्कर। जास्कर श्रेणी जो है वो मुख्य रूप से जो है ट्रांस हिमालय का पार्ट होता है। तो ट्रांस हिमालय क्षेत्र में स्थित प्रमुख श्रेणियों में जास्कर, लद्दाख, काराकोरम आदि शामिल है, जबकि बृहत हिमालय क्षेत्र में जो है एवरेस्ट, कंचनजंगा, मकालू, धौलागिरी, अन्नपूर्णा आदि चोटियाँ शामिल हैं। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। मैगिनोट रेखा दो देशों के बीच की जो सीमा रेखा है उसे एक नाम दिया गया है मैगिनोट। तो ये सीमा रेखा के अंतर्गत मैगिनोट किसके किसके बीच है? ऑप्शन ई है जर्मनी और फ्रांस के बीच, जर्मनी और पोलैंड के बीच, जर्मनी और ब्रिटेन के बीच, रूस और फ्रांस के बीच। तो इसका जो सही उत्तर जो है वो मैगिनोट रेखा जो है वो जर्मनी और फ्रांस के बीच है। तो मैगिनोट रेखा फ्रांस और जर्मनी के बीच है। फ्रांस एवं जर्मनी के आंकड़ों से बचाव के लिए यह रेखा जो है वो बनाई गई थी। तो वास्तव में जो है फ्रांस और जर्मनी के बीच का ये सीमा रेखा, इसी को मैगिनोट रेखा नाम दिया गया है। इसके अलावा हिंडनबर्ग रेखा जो है ये भी कभी कई बार पूछा जाता है, ये जर्मनी और पोलैंड के बीच है, तो इसे याद रखेंगे। छब्बीसवां प्रश्न है, विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? ऑप्शन है 2000 ईस्वी में, 2002 ईस्वी में, 2005 ईस्वी में और 2006 ईस्वी में। तो विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम लागू हुआ था। ऑप्शन के आधार पर इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी 2006 ईस्वी में। क्या है ये, आइए समझते हैं। तो विशेष आर्थिक क्षेत्र जो है वो भौगोलिक क्षेत्र होता है जहाँ देश के अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा आर्थिक कानून अधिक उदार होते हैं, यानी यहाँ उद्योग लगाने पर, यहाँ निवेश करने पर, यहाँ व्यापार करने पर काफ़ी छूट दी जाती है। ये इसलिए किया जाता है ताकि किसी क्षेत्र विशेष को जो है वो विशेष आर्थिक क्षेत्र के रूप में बदला जा सके। वर्ष 2000 ईस्वी में विशेष आर्थिक नीति की घोषणा की गई और विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिनियम 2005 में लाया गया, लेकिन इसे लागू जो है वो 2006 में किया गया था, इसीलिए इसका सही उत्तर जो है वो 2006 है। सत्ताईसवें प्रश्न की ओर आते हैं। भोपाल गैस त्रासदी में कौन से गैस का रिसाव हुआ था? तो आपको पता है कि भारत की सबसे प्रमुख दुर्घटनाओं में शामिल है भोपाल गैस त्रासदी, और इस दौरान गैस के रिसाव होने के कारण हजारों की संख्या में रातों रात लोगों की मृत्यु हुई थी। इसमें जो रिसाव हुआ था, ऑप्शन है methyl isocyanide, carbon monoxide, nitric oxide, sulphur dioxide. तो इसका जो सही उत्तर है वो है option A methyl isocyanide, M I C इसे शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है। और मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव जो है वो 3 दिसंबर उन्नीस को हुआ था। इसे भोपाल त्रासदी के नाम से जाना जाता है। इस जहरीली गैस के कारण हजारों की संख्या में लोग मारे गए थे। अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से वियतनाम की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन है जगरेब, एसनसियो और हनोई और नसाउ। तो इसका जो सही उत्तर है वो है हनोई। हनोई जो है वो वियतनाम की राजधानी है। इसके अलावा क्रोएशिया की राजधानी जो है वो जगरेब है। पराग्वे की राजधानी जो है वो एसनसियोन है और बहामास की राजधानी जो है वो नसाउ है और वियतनाम की राजधानी हनोई है। आते हैं उनतीसवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा प्रक्षेपास्त्र जो है वो सतह से वायु में मार करता है? तो आपको पता है कि भारतीय सुरक्षा तंत्र में स्थल से स्थल पर मार करने वाले, इसके अलावा हवा से हवा में मार करने वाले, इसके अलावा स्थल से हवा में मार करने वाले या प्रक्षेपास्त्रों का जो है आविष्कार किया गया है। तो कौन है स्थल से हवा में मार करने वाला? तो ऑप्शन है निर्भय, शौर्य, त्रिशूल, के फिफ्टीन, सागरिका। इसका जो सही उत्तर है वो है त्रिशूल। त्रिशूल सतह से हवा में मार करने वाला मिसाइल है। के फिफ्टीन जो है वो पनडुब्बी से प्रक्षेपित बैलिस्टिक मिसाइल है। शौर्य सतह से सतह पर मार करने वाली हाइपरसोनिक सामरिक मिसाइल है। निर्भय जो है वो लंबी दूरी की सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। तो इस प्रकार से जो मिसाइलों की बात करते हैं तो त्रिशूल जो है वो सतह से हवा में मार करती है। तीसरे प्रश्न की ओर आते हैं, दुर्गापुर इस्पात कारखाना की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? तो इस्पात कारखाना की स्थापना जो है वो भारत में मुख्य रूप से द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है लक्ष्य के रूप में रखा गया था। तो ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ। इसका सही उत्तर जो है वो है द्वितीय पंचवर्षीय योजना। दुर्गापुर इस्पात कारखाना की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान 1959 में किया गया था। दुर्गापुर इस्पात कारखाना जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसके अलावा मैं बता दूं कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत 1956 से 61 के दौरान मुख्य रूप से उद्योगों के विकास को ही लक्ष्य बनाया गया था। आते हैं इकतीसवें प्रश्न की ओर। इकतीसवां प्रश्न है, भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण जिसे इरडा कहा जाता है, आईआरडीए का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये बीमा क्षेत्र के आ, किसी भी समस्या को देखने के लिए बनाई गई संस्था है। जैसे शेयर मार्केट के देखने के लिए सेबी बनाया गया है, उसी तरह से बीमा से संबंधित व्यवसाय और समस्याओं को देखने के लिए इरडा बनाया गया है। इसका मुख्यालय है ऑप्शन मुंबई, कलकत्ता, हैदराबाद, नई दिल्ली। इसका जो सही उत्तर जो है वो है इरडा का मुख्यालय है हैदराबाद में। तो इसका जो सही उत्तर है वो है हैदराबाद।
आते हैं बत्तीसवें प्रश्न की ओर। पेड़ पौधों की टहनियों को हिलाने से फूल पत्ते जो हैं वो गिरने लगते हैं। न्यूटन के किस गति नियम का यह जो है एक प्रमुख उदाहरण है? तो आपको पता है कि सेब को गिरते देखते हुए न्यूटन ने जो है ग्रेविटी और बहुत सारी चीज़ों की खोज की थी, लेकिन यहाँ जो प्रश्न है वो न्यूटन के किस नियम से संबंधित है? ऑप्शन है पहला नियम, दूसरा नियम, तृतीय नियम। तो वास्तव में जो पेड़ पौधे से गिरने वाले पत्ते हैं वो पहले नियम को दर्शाते हैं, क्योंकि न्यूटन ने कहा था कि पहले नियम के अनुसार कोई वस्तु यदि स्थिर है तो वो स्थित रहना चाहता है, यदि गति में हो तो गति में रहना चाहता है, जब तक कि कोई उस पर बाह्य बल कार्य ना करे। तो पेड़ पौधों को हिलाया जाता है और उसके टहनियों से पत्ते और फूल गिरने लगते हैं, तो इसमें बाह्य बल लगने के बाद जो है उसमें परिवर्तन आ गया, तो इसीलिए यह प्रथम नियम का उदाहरण है। तैंतीसवां प्रश्न है, प्रकाश का वेग कितना होता है? तीन गुने दस के पावर, सॉरी, आठ के पावर दस मीटर पर सेकेंड, तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड, तीन गुने दस के पावर आठ मील पर सेकेंड और तीन गुने आठ के दस के पावर, आठ के पावर दस सेमी सेकेंड। तो मुख्य रूप से इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी होगा, क्योंकि निर्वात में जो है प्रकाश का वेग जो है वो तीन गुने दस के पावर आठ मीटर जो है वो पर सेकेंड होता है। और इसकी जो सबसे पहले गणना है वो रोमर के द्वारा की गई थी। हालाँकि अगर इसे जो है व्यवहारिक रूप में देखें तो दो लाख निन्यानवे हज़ार सात सौ बिरानवे किलोमीटर पर सेकेंड जो है इसकी गति होती है, लेकिन यहाँ मीटर पर सेकेंड में हम लोगों ने निकाला है, जिसके कारण यह आंकड़ा ज़्यादा है। चौंतीसवां प्रश्न है, रॉकेट किस संरक्षण नियम के सिद्धांत पर काम करता है? कोणीय संवेग संरक्षण, रैखिक संवेग संरक्षण, ऊर्जा का संरक्षण, आवेश का संरक्षण। तो रॉकेट जो काम करता है ये वास्तव में रैखीय संवेग संरक्षण के नियम पे काम करता है, क्योंकि ये सीधी रेखा में ऊपर जाता है और नीचे जैसे जैसे इसका फोर्स लगेगा ये रॉकेट ऊपर की ओर जाएगा। तो ये जो होता है वो क्या कहलाता है? रैखिक संवेग संरक्षण का नियम जो है ये कहलाता है। पैंतीसवां प्रश्न है, सेविंग ब्रश के रेशे जो है वो आपस में चिपक जाते हैं, यह किसका एग्जाम्पल है? ऑप्शन है घर्षण का, श्यानता का, प्रत्यास्था का और पृष्ठ तनाव का। तो वास्तव में सेविंग ब्रश को जब पानी में से निकाला जाता है तो उसके रेशे आपस में चिपक जाते हैं। यह पानी के सिकुड़ने यानी पानी के एक साथ इकट्ठा होने का उदाहरण है, जो कि पृष्ठ तनाव कहता है। यानी पानी के जो सतहों के बीच उत्पन्न हुए तनाव को हम लोग पृष्ठ तनाव कहते हैं और इसका ये सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण माना जाता है। और पृष्ठ तनाव के दौरान जो है ससंजक बल जो है मुख्य रूप से काम करता है। आते हैं छत्तीसवें प्रश्न की ओर। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम का प्रयोग किसकी दिशा पता करने के लिए लगाया जाता है?
ऑप्शन है प्रेरित धारा, वास्तविक धारा, प्रत्यावर्ती धारा, दृष्टकारी धारा। तो फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का जो नियम है वो वास्तव में प्रेरित धारा से संबंधित है। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम का प्रयोग करके प्रेरित धारा की दिशा का पता लगाया जाता है। सैंतीसवां प्रश्न है, फोटॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है Lars Strauss, Albert Einstein, Humphry Davy, A H Taylor. तो फोटॉन की खोज जो है वो की गई थी अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा की गई थी। तो फोटॉन की खोज 1905 में अल्बर्ट आइंस्टीन के द्वारा की गई थी। फोटॉन का भार एवं द्रव्यमान जो होता है वो शून्य होता है। तो ये फोटॉन से रिलेटेड प्रश्न जो है वो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। आते हैं अड़तीसवें प्रश्न की ओर। किसी तत्व का रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन निर्धारित करता है? ऑप्शन है प्रोटॉन की संख्या, न्यूट्रॉन की संख्या, इलेक्ट्रॉन की संख्या या फिर उपयुक्त में से सभी। तो किसी भी तत्व का रासायनिक गुण जो है वो निर्धारित होता है उसके इलेक्ट्रॉन की संख्या पर। तो किसी तत्व में रासायनिक गुण उनके नाभिक के बाहर विचरण करने वाले इलेक्ट्रॉन की संख्या द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो यही इलेक्ट्रॉन जो इसकी बाहरी कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं उनकी संख्या तय करता है कि उसका रासायनिक गुण कैसा होगा। उनचालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन लोहे का सबसे शुद्धतम रूप है? ऑप्शन है ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, कच्चा लोहा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो लोहा का जो सबसे शुद्धतम रूप होता है वो होता है पिटवा लोहा। पिटवा लोहा में कार्बन की मात्रा बहुत कम होती है, जिसके कारण ये सबसे शुद्धतम रूप जो है वो माना जाता है। चालीसवां प्रश्न है, पीतल निम्नलिखित में से किसका मिश्रण होता है? तो पीतल का निर्माण जो है मिश्र धातु के रूप में होता है दो धातुओं के मिलाने से। तो ऑप्शन है तांबा एवं टीन, तांबा एवं जस्ता, तांबा जस्ता टीन, सीसा एवं टीन। इसका सही उत्तर जो है वो है तांबा एवं जस्ता को मिलाने से जो है वो पीतल का निर्माण होता है। तो कॉपर प्लस जिंक बराबर जो है ब्रास, यानी पीतल जो है वो तांबा जस्ता का मिश्रण होता है। जबकि अगले प्रश्न की ओर आते हैं, समुद्र में गोताखोरी करते समय गोताखोर ऑक्सीजन के साथ किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो जब समुद्र के नीचे गोताखोर जाते हैं तो अपने साथ जो है गैस की टंकी लेकर जाते हैं। उस गैस की टंकी में ऑक्सीजन होता है, साथ ही साथ ऑक्सीजन में कौन सा गैस मिला होता है? ऑप्शन है आर्गन, नाइट्रोजन, हीलियम, बी एवं सी दोनों। इसका जो सही उत्तर जो है वो ऑप्शन सी है, हीलियम गैस। ये सबसे हल्के गैसों में शामिल होता है और गोताखोर के द्वारा जो है ऑक्सीजन एवं हीलियम गैस का मिश्रण जो है प्रयोग में लाया जाता है।
बयालीसवां प्रश्न है, सुक्रोज के जल अपघटन में किसका निर्माण किया जाता है? तो सुक्रोज का यदि जल अपघटन होता है तो इससे क्या बनता है? ऑप्शन है ग्लूकोज, लैक्टोज, फ्रक्टोज, ए एवं सी दोनों। इसका ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही है। जब सुक्रोज जो है एंजाइम की उपस्थिति में जल अपघटन द्वारा ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज में बदल जाता है, तो सुक्रोज को जब जल की उपस्थिति में अपघटन किया जाता है तो यह ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में जो है वो बदल जाता है। तैतालीसवां प्रश्न जो है, एमाइलेज एंजाइम का स्राव किसके द्वारा होता है? तो एमाइलेज एंजाइम का बहाव कहाँ से होता है? ऑप्शन है अग्न्याशय से, जठर रस से, अमाशय से, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो एमाइलेज और एंजाइम का बहाव जो होता है वो अग्न्याशय से होता है। एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन आदि का स्राव जो है वो अग्नाशय द्वारा होता है, जबकि पेप्सिन और रेनिन का स्राव जो है वो जठर रस के द्वारा होता है। तो ये दोनों ही प्रश्नों के रूप में पूछे जाते हैं। चौवालीसवां प्रश्न है, वृक्क के बाहरी तथा भीतरी भाग को क्रमशः क्या कहते हैं? कोर्टेक्स, मेडुला, मेडुला एवं कोर्टेक्स, नेफ्रॉन एवं कॉर्टेक्स, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो वृक्क जो होते हैं, इस वृक्क के बाहरी एवं अंदर के भाग को क्या कहा जाता है? इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, बाहरी भाग को मुख्य रूप से जो है कोर्टेक्स कहा जाता है एवं अंदरी भाग को जो है वो मेडुला कहा जाता है। तो वृक्क के बाहरी भाग को कोर्टेक्स तथा भीतरी भाग को मेडुला कहा जाता है, जबकि नेफ्रॉन जो है वो वृक्क की कार्यात्मक इकाई होती है। आते हैं अगले प्रश्न की ओर। पैंतालीसवां प्रश्न है, किस विटामिन का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल होता है? तो आपको पता है सभी विटामिन के अलग-अलग नाम होते हैं। ऑप्शन है vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K. तो टेकोफेरॉल जो कहा जाता है वो विटामिन ई को कहा जाता है। इसके अलावा आप याद रख सकते हैं विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहा जाता है और विटामिन के को फिलोकिनोन कहा जाता है। आते हैं छियालीसवें प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से किसका जो है वो सुमेल सही नहीं है? सुंदरबन पश्चिम बंगाल में है, भीतरकनिका ओडिशा में है, पिचवड़म जो है वो तमिलनाडु में है और वेबनाद जो है वो कर्नाटक में है। तो जो इसमें से सुमेलित नहीं है उसको ढूंढना है। तो इस प्रकार से इसका सही उत्तर जो है वो ऑप्शन डी है। वेम्बनाद कर्नाटक में नहीं है, बल्कि वेम्बनाद जो है वो मूल रूप से केरल में आता है। तो वेम्बनाद यहाँ से याद रख सकते हैं। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में है सुंदरबन, ओडिशा में भीतरकनिका और धामरा है। इसके अलावा केरल में वेम्बनाद और कन्नूर है और तमिलनाडु में पिचवरम, रामनाड, काजुवेली आदि प्रमुख क्षेत्र हैं।
आते हैं सैंतालीसवें प्रश्न की ओर। किस बंदरगाह को कॉफी बंदरगाह के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है साओ पाउलो, सेंटोस, फेजेंडा, इटाबीरा। इसका जो सही उत्तर जो है वो है सेंटोस। सेंटोस बंदरगाह जो है यह जो है ब्राज़ील में है और ये मुख्य रूप से कॉफ़ी के लिए ही प्रसिद्ध है। तो ब्राज़ील के सेंटोस बंदरगाह को कॉफ़ी बंदरगाह कहते हैं। ब्राज़ील के कहवा बाग को फेजेंडा कहा जाता है, कई बार ये भी पूछा जाता है। तो ये स्पेशली कॉफ़ी के बगीचे को कहा जाता है। इसके अलावा जो है एक मंडी है वहाँ जिसको साओ पाउलो कहते हैं, जहाँ पर मुख्य रूप से कॉफ़ी का व्यापार होता है। और ब्राज़ील जो है वो दुनिया में कॉफ़ी के उत्पादन का सबसे बड़ा जो है वो देश है तथा निर्यातक देश में भी वो पहले नंबर पे आता है। अड़तालीसवां प्रश्न है, हिमालयी पर्वत श्रृंखला किसका उदाहरण है? ज्वालामुखी पर्वत का, अवशिष्ट पर्वत का, ब्लॉक पर्वत का, वलित पर्वत का। तो ये पर्वतों के अलग अलग प्रकार हैं, जैसे ज्वालामुखी से बनने वाले पर्वत ज्वालामुखी पर्वत कहलाते हैं, अवशिष्ट पर्वत जो पर्वतों को टूटने से बनते हैं, और ब्लॉक पर्वत जो होते हैं वो इस प्रकार से ऊंचाई वाले क्षेत्र वाले होते हैं, और वलित पर्वत जो होते हैं वो फोल्डेड माउंटेन इस तरह के श्रेणी में होते हैं। तो हिमालय पर्वत जो है वो वास्तव में वलित पर्वत की श्रेणी में आते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो आल्प्स, एटलस, यूराल, एंडीज ये सब प्रमुख पर्वत हैं जो कि मुख्य रूप से वलित पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत ही आते हैं। इनका निर्माण संपीड़न के कारण हुआ है। जब दो प्लेट आपस में जुड़े तो उससे जो निर्मित पर्वत है वो मुख्य रूप से इस तरह से फोल्डेड माउंटेन के रूप में हुआ है। उनचासवां प्रश्न है, डेविस जल संधि किसको जोड़ती है? हडसन की खाड़ी और लेब्राडोर सागर को, बैफिन की खाड़ी और लेब्राडोर सागर को, मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर को, उपयुक्त में से किसी को नहीं। तो डेविस जल संधि जो है वो इसका सही उत्तर जो है वो ऑप्शन बी है। बैफिन की खाड़ी और लेब्राडोर सागर के बीच जो है वो स्थित है डेविस जल संधि। तो ये डेविस आपको दिखाई दे रहा है। इसके अलावा बेफिन की खाड़ी और लेब्राडोर सागर को जो है ये जोड़ने का काम करती है। अगर कुछ अन्य बिंदु को याद करेंगे तो हडसन जो जल संधि है वो हडसन की खाड़ी और लेब्राडोर को जोड़ती है। इसके अलावा जो है युकाटक चैनल जो है मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर को जोड़ती है। अब आते हैं अंतिम प्रश्न की ओर, जो है हमारा पचासवां प्रश्न, अटकामा मरुस्थल किस महादेश में स्थित है? तो काफ़ी फेमस है अटकामा मरुस्थल। ऑप्शन है अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी सॉरी सी, दक्षिण अमेरिका महादेश में है। और दक्षिण अमेरिका महादेश में स्पेशली किस देश में है? तो चिली। ये चिली वह देश है जिस देश में जो है अटकामा मरुस्थल स्थित है। तो दक्षिणी अमेरिका महादेश, ये याद रखेंगे कि जो दक्षिणी अमेरिका महादेश है, इसी दक्षिणी अमेरिका महादेश के खास करके पश्चिमी तट पे जो है ये चिली देश में जो है स्थित है अटकामा मरुस्थल। तो उम्मीद करते हैं कि आज का ये प्रश्न श्रृंखला आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो दोस्तों को शेयर करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें।
इसके अलावा एक पौधा एडुटेरिया के नाम जरूर लगाएं, आसपास हरियाली बनाए रखें, जीवन में खुशहाली लाएं, अपने जीवन में सफल हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।
Telegram से जुड़ने के लिए सबसे पहले आप Telegram ऐप को खोल लेंगे और Telegram ऐप को जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सर्च बटन दिखाई देगा। इस सर्च बटन में आप जा करके अगर आप सर्च में एडुटेरिया टेस्ट सीरीज़ जैसे ही आप सर्च करेंगे, एडुटेरिया टेस्ट सीरीज़ सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले ये ऊपर में दिखाई देगा एडुटेरिया टेस्ट सीरीज़। इसको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो नीचे जो है ये आपको यहाँ पे ज्वाइन बटन दिखाई देगा। इसी ज्वाइन बटन को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप एडुटेरिया टेस्ट सीरीज़ में ज्वाइन हो जाएंगे। इसके बाद आप जितने भी पीडीएफ है, हमारे जो भी प्रोग्राम है, वहाँ से जुड़े हुए जानकारी और पुराने वीडियोज़ के लिंक आपको यहाँ आसानी से मिल जाएंगे और आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इससे काफ़ी फ़ायदा मिलेगा और जुड़ जाइए। और आने वाला जो हमारा सैटरडे स्पेशल टेस्ट होता है वो यहीं पे आयोजित होता है। यहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइड किए जाते हैं और फिर आप यहाँ से टेस्ट दे सकते हैं।